आखिर क्यों दे रहा है यूएई इजराइल का साथ? नमस्कार, मैं हूं प्रिया झौर, आप देख रहे हैं uae khabar. जंग की शुरुआत से ही सभी देशों ने अपने पसंद देशों के प्रति अपना समर्थन दिया है। बता दें, लेकिन इस बार यूएई ने सभी को झटका दे दिया है। दरअसल यूएई और बहरीन ने मिलकर अलग रुख अपनाया है। इस बार युद्ध में इन दो देशों ने इजराइल का विरोध या आलोचना नहीं किया, बल्कि इजराइल का समर्थन किया है। इस युद्ध के लिए दोनों देशों ने हमास को जिम्मेदार ठहराया है। बता दें कि यूएई के इस रुख से सभी लोग चौंक गए हैं। सबके मन में ये सवाल आया है कि आखिर यूएई इस बार अन्य खाड़ी देशों से अलग क्यों खड़ा हो गया है। तो आपको बता दें कि यूएई भी दूसरे मुस्लिम देशों की तरह इस विवाद में खुलकर फिलिस्तीन का समर्थन हमेशा से करता रहा है। हालांकि अमेरिका की कोशिशों के चलते सितंबर 2020 में यूएई और बहरीन ने इजराइल के साथ अब्राहम समझौता किया और उसे राजनयिक संबंध स्थापित किए। यूएई और बहरीन इजराइल के साथ संबंध स्थापित करने वाले पहले अरब देशों में से शामिल हैं। ऐसे में यूएई अपनी साझेदारी पर कोई भी प्रभाव नहीं चाहता है। हालांकि आपको बता दें कि यूएई के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने फिलिस्तीनी नागरिकों के लिए भी 2 करोड़ डॉलर की मदद की घोषणा की है। रिपोर्ट के मुताबिक यह सहायता राशि निकट भविष्य में संयुक्त राष्ट्र राहत और कार्य एजेंसी के माध्यम से फिलिस्तीन को दी जाएगी। इस सहायता राशि का मकसद फिलिस्तीन के जरूरतमंद लोगों को तत्काल राहत और सहायता प्रदान करना है। इससे साफ जाहिर होता है कि इस बार के युद्ध में यूएई न्यूट्रल रहने की प्रक्रिया को अपना रहा है। हालांकि यूएई ने इजरायल पर हमास के हमले की कड़ी निंदा की है। यूएई ने इस हिंसा के लिए सीधे सीधे फिलिस्तीनी उग्रवादी संगठन हमास को जिम्मेदार ठहराया है। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि इजरायली शहरों और गाजा पट्टी के नज़दीक के गांवों पर हमास के हमले से संघर्ष ने भीषण रूप ले लिया है। हमास ने आबादी वाले इलाकों पर हजारों रॉकेट दागे हैं। इजरायली लोगों को उनके घरों से निकालकर बंधक बना लिया गया है। इजरायल सरकार ने जंग पर नजर रखने के लिए यूनिटी गवर्नमेंट और 3 सदस्यीय वॉर कैबिनेट बनाई है। नई सरकार में विपक्षी पार्टी को भी शामिल किया गया है। कैबिनेट में प्रधानमंत्री नेतन्याहू, विपक्षी नेता बेनी गेंजेट और मौजूदा डिफेंस मिनिस्टर योव गैलेंट रहेंगे। 7 अक्टूबर से शुरू इस जंग में अब तक 2327 लोग मारे जा चुके हैं। इसमें करीब 1200 इजरायली हैं और अब तक करीब 1127 फिलिस्तीनियों ने भी जान गंवाई है। तो ये थी तमाम जानकारी। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए uae khabar पर।